हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? शाम के बजने वाले हैं सात और शाम के सात बजे से हम आज का व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं। काफ़ी लेट कर दिया ना, आज पूरे दिन लाइट नहीं थी। कल मतलब आज सुबह गई थी और फिर पूरे दिन नहीं आई। और देखो फव्वारे चल रहे हैं, अच्छा लग रहा है ना शाम का भी यहाँ का। और मैंने अभी तक कुछ नहीं किया है, बहुत लेट हो गया, बहुत ज़्यादा लेट, क्योंकि सात बजे इनकी जो वीडियो जाती है वो आज एक्सपोर्ट ही नहीं हो रही, पूरी एडिट की हुई ना, उसको कोई बीस बार एक्सपोर्ट करने की कोशिश की, लेकिन हर बार वो ऐसे ही की जा रही थी। फिर बहुत सारी एडिटिंग ऐप्स में दोबारा डाउनलोड करके उसको एडिट किया, लेकिन फिर भी सक्सेस नहीं मिली। दिमाग ख़राब करके रख दिया। <laughs> रेगुलरिटी टूट जाती है और कुछ नहीं है, मतलब कोई बात नहीं थी एक दिन नहीं जाती तो, लेकिन बस रेगुलर नहीं रह पाते ना, तो रेगुलर नहीं रहते तो उसका बहुत ज़्यादा दुख होता। पहले उस चैनल को छोड़ रखा था, लेकिन अभी अगर उस पर रेगुलर नहीं रहते ना तो थोड़ा सा तकलीफ़ होती है। ये उसी में लगे हैं देखो, अभी वो सात बजे जानी है, सात बजने में पाँच छः मिनट बाकी हैं, उसी में लगे हैं। और मैं दाल बनाने की तैयारी कर रही हूँ। मैंने दाल बनाने के लिए अभी बस दाल धोई है, धो के यहाँ रखी है, चूल्हे पे देगची रखी है, और यहाँ तवा लगा हुआ है क्योंकि इसको ढक रखा था बहुत देर से, बारिश आई थी थोड़ी देर पहले तो मैंने ढक दिया था। और पापा जी आ रहे हैं उधर से। मेरे साथ यही है, कल भी मेरे को लोग कह रहे थे, जैसे भैया वाली क्लिप थी ना, तो सब कह रहे थे कि वैसे क्या देखा नहीं है फेस, तो उसमें पता है बात क्या होती है, जैसे सामने पढ़ के बोलना और एक मैं जब कैमरे पे हूँ और वो मेरे को वीडियो में देख रहे हैं, उसमें मुझे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं दूर होती हूँ, मैं सामने नहीं होती हूँ, मेरा कैमरे में वीडियो होता है बस। और यहाँ मैं सामने कैसे बोलूँ, थोड़ा सा एक हिचक होती है। और ये पता नहीं आप लोगों के है कि नहीं है, लेकिन हम लोगों में है, जैसे कि इज्जत बोलते हैं कि सामने पर्दा जो लगाते हैं, पर्दे का मतलब भी यही होता है कि आँख ना उठे। पता है जब हम लोग अपने घर पे किसी को भी बोलते हैं मायके में, तो हम लोग रिस्पेक्ट उस तरीके से जैसे ससुराल में रखनी चाहिए ना, वैसे नहीं रखते हैं। तो वही रिस्पेक्ट दिलाने के लिए ही पर्दा लगाया जाता है। उस चीज़ को देखते हुए फिर सही नहीं था ना। तो चलिए मैंने ये बात क्लियर कर दी, अब पापा जी आने वाले, अब मैं थोड़ी देर बाद बात करती हूँ। तो जी कर लेते हैं अब कुकिंग। और ईंधन लगा दिया है चूल्हे में, लेकिन आजकल थोड़ा सीलन है ना, इसलिए बहुत टाइम लगता है आँच जलाने में, बहुत ज़्यादा। और आप लोगों में से कई कमेंट भी आए थे कि आप ना थैली यूज कर लिया करो, तो थैली एक तो थोड़ा सा अच्छा नहीं होता एनवायरनमेंट के लिए भी, दूसरा बहुत गंदी सी स्मेल आती है बहुत देर तक, पूरे घर में ऐसी गंदी प्लास्टिक की स्मेल हो जाती है। तो उस चीज़ को देखते हुए ना, न तो मैं पसंद करती ना फैमिली पसंद करती कोई भी, जैसे पन्नी से आँच जलाना, और थोड़ा एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा नहीं होता। तो फिर मैं ऐसे ही थोड़ा सा मशक्क़त लगती है, थोड़ी मतलब परेशानी होती है, लेकिन धीरे धीरे जल जाती है। ये देखो अब मैंने आँच जला दी है, अब ये धीरे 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 सारी लकड़ियों में पकड़ लेगी। और मैंने जो मोटी लकड़ियाँ जो होती है ना, वो दिन में जैसे वो आ जाती है ना, बारिश आ जाती है दिन में, आजकल मौसम ऐसा चल रहा है कभी भी बारिश आ जाती है, तो मैं उठा करके वो अंदर रख देती हूँ, क्योंकि ना मतलब उधर से लेके आती हूँ फिर धूप में पड़ी रहती है, फिर जैसे थोड़ा सा मौसम ख़राब होने लगता है फिर मैं अंदर रख देती हूँ, क्योंकि फिर आँच जल्दी लग जाती, नहीं सीलन आ जाएगी तो फिर वही दिक्कत होगी। मोटी लकड़ियाँ होती हैं, इन्हीं से दाल सब्जी वगैरह अच्छे से बन पाती है।
और यहाँ शर्मा जी बैठे हैं आप सबके प्यारे प्यारे कमेंट्स का रिप्लाई करने के लिए। पूरे दिन कमेंट्स का रिप्लाई करते हैं, पता नहीं इतनी मतलब कहाँ से लेके आते हैं। मैं तो फ़ोन में जैसे आधे एक घंटे लगातार जब आपके कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ मेरे सिर में दर्द हो जाता है, क्योंकि ना मुझे आजकल ऐसे लग रहा है जैसे कि मेरी आईसाइट थोड़ी वीक हो गई है, थोड़ा सा ना एकदम भारीपन सा रहता है आँखों पे। अब सोच रही हूँ कि एक बार ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के पास जाके आऊँ, क्योंकि आँखें सबसे ज़रूरी यार, आँख नहीं रहेगी तो फिर क्या करूँगी, थोड़ा सा ना टेंशन सी होती है, तो सोच रही हूँ जाऊँगी अब। और सिर है ना, सिर एकदम फटने को हो जाता है, ऐसा भी हाल रहता है। आप लोग देख रहे होंगे पिछले कुछ दिनों से मेरे कमेंट्स के रिप्लाई बहुत कम आ रहे हैं, क्यों? सिर्फ यही कारण है कि जैसे ज़्यादा से ज़्यादा घंटे आधे घंटे के बाद में ना फ़ोन पकड़ा ही नहीं जाता, और कमेंट्स इतने आते हैं कि सारों में रिप्लाई करते करते ना तीन चार घंटे तो चाहिए। तो फिर ये आजकल थोड़ा सा लेट हो रहा है रिप्लाई, थोड़ा से सॉरी माफ़ भी करना आप लोग मेरे को भी। लेकिन शर्मा जी अपना चश्मा लगा के प्रॉपर सबको रिप्लाई करते हैं, उनकी हैबिट में शामिल हो गया है। वो जैसे वीडियो अपलोड करेंगे उसके बाद में शुरू हो जाएंगे आप सबके कमेंट्स का रिप्लाई करना। और ये जो सामान दाल छोकी है ना, मैंने दाल छोकनी है मेरे को, तो उसके लिए मैंने सारा सामान एक बार यहाँ ला के रख दिया। और मसालदानी भी मेरे पास बहुत पहले से है। आप लोगों के कई लोगों मतलब कमेंट आए थे कि मसालदानी रख लो दीदी, बार बार डिब्बे नहीं लाने पड़ेंगे। उस घर में जब थी जब, तो वहाँ पे कोई भी मसाल मसालदानी जो है ना उसको अच्छा नहीं समझता, वो लोग नहीं रखना चाहते। तो मैं क्या कर सकती हूँ, मैंने तो निकाली थी वहाँ पे, देख लेना आप, ये मतलब वीडियोज़ में भी दिखती होगी, काफ़ी पुरानी हो गई है, तो मैंने वहाँ निकाल के रखी थी। इसका स्टिकर नहीं उतरा, लेकिन ये जैसे महीने दो महीने ऐसे पड़ी रही, किसी ने यूज नहीं किया, फिर मैं इसको उठा के रख गई थी दोबारा आई जब, तो वो लोग नहीं यूज करते। और अब यहाँ मैं कर रही हूँ क्योंकि बार बार सारे डिब्बे उठा के नहीं लाने पड़ते, ईजीली हो जाता है। और आप में से जैसे कई लोगों के और भी कई कमेंट आए थे, चूल्हे के पास चप्पल पहनते हो जब उस घर में रहते थे तब, तो जब इतने लोग होते हैं वहाँ पे थोड़ा सा हर चीज़ के लिए इतना खाना बनता है, तो सूल जो होती हैं तीखे कांटे वो होते हैं, तो बच्चों का भी ध्यान रखना पड़ता है इतने बड़े परिवार में, इसलिए नहा वहाँ नहीं पहन, मतलब वहाँ पहन लेते थे, यहाँ मैं नहीं पहनती हूँ। और यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाल दिया था और जीरा डाल दिया है। और ये दाल मैंने कल बताया था ना वीडियो में, तो फिर बहुत सारे कमेंट्स ऐसे भी आए थे कि ऐसे कैसे दाल बनेगी, मतलब अच्छी वाली। तो देखो खाली मैंने जीरा डाला है, पानी डाल दिया है अब इसमें हल्दी और नमक बस और कुछ नहीं, इसको ढक देंगे बॉयल आने तक और फिर इसमें दाल डाल देंगे। बहुत इजीली, बहुत ही <coughs> खांसी आ रही है, बोला नहीं जाता ना लगातार, तो बहुत इजीली बहुत अच्छी सी दाल बनकर तैयार होएगी। और ज़्यादातर मैं मिक्स जो दाल होती है ना वही यूज करती हूँ। तो दाल में तड़का लग गया है, आँच भी बहुत अच्छी जल गई है और पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें ये दाल डाल देते हैं ताकि ये अच्छे से पककर तैयार हो जाए। और चूल्हे की दाल के लिए एक कमेंट ये भी आया था, किसी ने कहा था कि हमारे पास तो Renu जी हमारे पास चूल्हा ही नहीं है, हम तो शहर में रहते हैं, हम कैसे बनाएं बताओ, एक बार भी अगर टेस्ट करें तो। तो जी आप अपनी छत पर डाल लीजिए, छत पर भी बहुत इजीली बन जाएगी। जब मैं रुद्रपुर थी ना तो आप मेरे शर्मा जी के व्लॉग्स में देखना, मैंने वहाँ पर बाहर अंगीठी रखी थी, मुझे अच्छा लगता है। मतलब मैंने चूल्हे, चूल्हा नहीं था तो मैंने अंगीठी रख ली, चूल्हे पर खाना बनाना थोड़ा सा अच्छा लगता है ना, सुकून के साथ बैठ जाती हूँ, जो भी काम करती हूँ बहुत सुकून के साथ करने की कोशिश रहती है, मज़ा आता है। मतलब काम को अपने ऊपर हावी नहीं होने देती। मेरी मतलब मैं मेरी थिंकिंग बता रही हूँ मैं। और यहाँ पर बेटियाँ आ चुकी हैं, सावन का महीना लग गया है, मतलब लगा नहीं है लगेगा, लेकिन हमारे एकादशी पे क्या होता है, कुछ रस्म होती है वो करनी होती है तीज से रिलेटेड ही, तो वो लोग करने के लिए इनको पहले ही बुलाया गया है। दोनों बेटियाँ आ चुकी हैं और बेटियों को सावन में आना कितना अच्छा लगता है ना, अपना टाइम भी याद आता है। मतलब हम लोग भी शादी के पहले सावन में जब मतलब जाते हैं, सब लड़कियां जाती हैं, सारी लड़कियां शादी के बाद में पहले सावन में अपने मायके में रुकती हैं, कितना अच्छा सा माहौल रहता है। लेकिन मैं बड़ी अनलक्की हूँ इस मामले में, नहीं रह पाई, बस थी कुछ कारण ऐसे ही थे, नहीं रह पाई। मैं मेरे मायके के मामले में बहुत ज़्यादा अनलक्की रही हूँ, मतलब शादी के बाद में, शादी से पहले नहीं, शादी के बाद में मायके में रहना उतना पॉसिबल हुआ ही नहीं कभी। देखेंगे कभी, बताऊंगी आपको सब कुछ फुर्सत में। और यहाँ पर बेटी और मैं दोनों बात करने लगे। बेटी मेरी एक बहुत अच्छी फ्रेंड है, ये जितनी भी बेटियाँ आप देखते हो वीडियो में, बहुत अच्छे से दोस्त के जैसे रहते हैं हम, चाची भतीजी, अच्छा लगता है। जैसे मैं यहाँ शादी होके आई थी ना, तो यहाँ पे ये बेटियाँ जो है ना, ये उस टाइम पे कोई आठ साल की, कोई दस साल की ऐसे थी, तो मेरे पास खेली हैं और मेरे सामने बड़ी हुई है, हर चीज़ का मेरे से शेयर किया है, हर बात छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी हर बात मेरे से शेयर की है। और शादी होने के बाद में भी अब ये इधर आके बैठ जाते हैं तो काम करना मुझे भी अच्छा लगता है, धीरे धीरे काम होता रहता है और साथ साथ भतीजियों से समझ लीजिए या अपनी दोस्त से समझ लीजिए, मैं अपनी मन की बातें बतिया लेती हूँ। और यही बस यहाँ स्ट्रेस न होने का कारण है। मतलब रुद्रपुर में थे ना तब ये सब कुछ नहीं था, वहाँ पे एक स्ट्रेस का माहौल इसीलिए था क्योंकि वहाँ पे बस मैं और शर्मा जी और बच्चे, बाहर मैं कहीं जाती नहीं, तो बस वही आदत पड़ गई थी, अंदर अंदर घुटन सी हो गई थी ज़िंदगी। लेकिन अब सब सही चल रहा है, अब थोड़ा अच्छा लगता है सबके साथ बैठ करके बातें करके।
आटा लगा लिया और बेटी आई थी, गई अभी अभी, और दाल बनी नहीं है, दाल बनने वाली है, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें अभी।
हाफ समझ लीजिए, हाफ टाइम गुजरा है, हाफ और लगेगा। <laughs> ठीक है, मैंने आटा लगाया बीच में, आटा लगा के रख दिया, बस रोटियां सेकूंगी दाल बनने के बाद में, और फिर उसके बाद में ये बर्तन साफ़ कर लूँगी, फिर खाना खाएंगे वो बर्तन होंगे। ऐसा ही होता है। सावन लगने वाला है, बेटियां मायके जाएंगी, अच्छा लगता है ना। मैं नहीं गई थी मेरे शादी के पहले सावन में, जाना तभी होता है ना, लेकिन मैं नहीं जा पाई। इस मामले में बहुत अनलक्की रही हूँ मैं, बहुत ज़्यादा, मतलब दूर, फिर ऐसे बताऊंगी कभी फुर्सत से। बहुत बहुत ज़्यादा अनलक्की रही हूँ। <laughs> mayka तो छूट ही गया शादी के बाद में। ऐसा ही होता है, बहुत सारे लोगों का छूट जाता है, फिर आदत भी पड़ जाती है धीरे धीरे। ये सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं, यही अपना परिवार है। और बाल टच होते हैं ना जब गर्मी लगती है बहुत ज़ोर से, इसीलिए मैंने चेन निकाल रखी है, मुझे बहुत गर्मी लगती है। ठंडे इलाके में कितने साल रह लिया, अब गर्मी ही लगेगी। <laughs> ठीक है, तो चलिए फिर थोड़ी देर में मिलती हूँ।